सो, दोस्तों वंस अगेन नमस्कार। और आज डे टू आज हम लोगों ने अभी देखा और डे टू में काफी सारी चीजें हम लोगों ने सीखी हैं। आज हमारा ये जो 90 डेज का ये जो चल रहा है अभी सिस्टम, इस 90 डेज के सिस्टम में आज जो हम लोगों ने अभी सीखा सबसे पहले कि सक्सेस एक सब्जेक्ट है। जिस तरीके से फिजिक्स एक सब्जेक्ट है, मैथ्स एक सब्जेक्ट है, इंग्लिश हिंदी एक सब्जेक्ट होते हैं, उसी तरीके से लाइफ में सक्सेस भी एक सब्जेक्ट है। यानी हम लोगों को लाइफ में यदि आगे बढ़ना है तो जो सक्सेस है, जिस फील्ड में भी हम सफल होना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमें जो सक्सेस है ना, इसको भी हम लोग एक सब्जेक्ट के तरीके से लेके चले। क्या करना है हमें, सक्सेस को भी एक सब्जेक्ट के तरीके से मानना है कि ये जो सफलता है ये भी एक विषय है। और इस सफलता को पाने के लिए कुछ आठ की फैक्टर्स हैं, कुछ आठ की फैक्टर्स हैं जिनको हम लोगों को समझना है। वो एट की फैक्टर्स क्या क्या है जो सफलता के लिए जरूरी है, जिनसे हमें सफलता मिलेगी। वो आठ की फैक्टर्स मैं आज आपको बताता हूं जो आज मैंने सीखे हैं। सबसे पहले जो की फैक्टर है that is empowering belief system. देखिए एक कहावत होती है, whatever the human mind believe and conceive that can be achieve. ध्यान से समझना इस बात को। देखिए लाइफ में हम लोग है ना, पाना बहुत सारी चीजें चाहते हैं, हम बहुत सारी चीजों का लक्ष्य भी बना लेते हैं। मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे कार लेनी है, मुझे घर लेना है, मुझे पैसा चाहिए। लेकिन पता है कई बार क्या होता है, कभी कोई भरोसा नहीं होता। हम लोग लिख तो लेते हैं जी मुझे कार चाहिए, लेकिन अंदर से भरोसा नहीं आता है। हम लोग लिख लेते हैं मुझे महीने का लाखों रुपए चाहिए, लेकिन अंदर से भरोसा नहीं आ रहा है। और जब तक आपका अंदर से भरोसा नहीं आएगा, मतलब आपकी बॉडी के अंदर वो विश्वास ही नहीं है, आपके माइंड में वो विश्वास ही नहीं है, आपका वो एनर्जी लेवल ही नहीं है जो कि उस चीज को पाने के लिए चाहिए। तो आपको सबसे पहला जो काम करना पड़ेगा वो ये है कि आपको जो आपका जो बिलीफ सिस्टम है, आपका जो भरोसा है, उसको एम्पावर करना पड़ेगा, उसको बढ़ाना पड़ेगा। अपने भरोसे को बढ़ाना पड़ेगा कि यस ये मैं कर सकता हूं, कार तो मैं ले सकता हूं, कार कोई बड़ी चीज थोड़ी है, बैंक बैलेंस कोई बड़ी चीज थोड़ी है, मेरे पास एक करोड़ रुपए होना चाहिए कोई बड़ी बात थोड़ी है, बहुत सारे लोगों के पास में है। तो पहले मुझे मेरे बिलीफ सिस्टम को, मेरे भरोसे को बढ़ाना होगा, क्योंकि जब भरोसा बढ़ेगा ना तो चीजें आपकी तरफ आकर्षित होंगी, और यदि भरोसा नहीं बढ़ेगा ना तो चीजें आकर्षित नहीं होंगी। तो इसलिए पहला काम यह है सफलता के लिए कि जो कुछ भी आपको चाहिए, जो सक्सेस आप चाहते हो, उसके लिए पहले आप भरोसा करो कि हाँ ये चीज आप पा सकते हो, ये चीज आपके साथ हो सकती है। दूसरी चीज, सक्सेस के लिए आपके पास गोल्स होने चाहिए। शॉर्ट टर्म गोल होने चाहिए, मिड टर्म गोल होने चाहिए, लॉन्ग टर्म गोल होने चाहिए, अल्टीमेट गोल होने चाहिए। जो गोल्स होते हैं ना, अलग अलग तरीके के गोल्स होते हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ गोल्स बनाने पड़ेंगे। शॉर्ट टर्म जो छह महीने में हमें पूरे करने हैं, साल भर में पूरे करने हैं। उसके बाद मिड टर्म जो दो साल में हमें पूरे करने हैं। फिर लॉन्ग टर्म जो हमें पांच साल में पूरे करने हैं। अल्टीमेट जो हमें बीस साल में, तीस साल में पूरे करने हैं। हमारे पास प्रॉपर गोल्स होने चाहिए अपने काम के हिसाब से। जैसे आप सेल्स के प्रोफेशन में तो सेल्स के हिसाब से होने चाहिए। आप Network Marketing बिजनेस में तो वहां पे रैंक्स होती है, है ना। कुछ हमारे सपने होते हैं, कार है, घर है, पैसा है, देश विदेश की यात्रा है और बहुत सारी चीजें। तो हमें क्या करना है, हमारे पास में पूरा गोल्स का एक सिस्टम होना चाहिए, पूरा हमें गोल्स को लिखना चाहिए। ये दूसरी चीज मैंने समझी। तीसरी चीज, सक्सेस प्रिंसिपल्स। देखिए, कामयाबी के लिए ना कुछ प्रिंसिपल्स लगते हैं। कामयाबी के लिए क्या लगते हैं? कुछ सिद्धांत लगते हैं। वो सिद्धांत हमें पता होना चाहिए, क्योंकि जब तक हमें सिद्धांत पता ही नहीं है, प्रिंसिपल्स पता ही नहीं है, तो हम करेंगे कैसे? तो जो सफलता के जो सिद्धांत हैं, वो सिद्धांत हम लोगों को पता होने चाहिए। चौथी चीज, रेलिवेंट स्किल्स। चौथी चीज क्या है? रेलिवेंट स्किल्स, यानी अपने फील्ड में सफल होने के लिए, अपने फील्ड में कामयाब होने के लिए हमें क्या-क्या स्किल्स लगेंगी, क्या-क्या कौशल्य लगेगा। स्किल मतलब कौशल्य, क्या-क्या चीजें मुझे सीखनी होंगी, वो स्किल्स मुझे पता होना चाहिए कि मेरे फील्ड में, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं मान लेता हूं मैंने कार ली है, सपोज करिएगा, और मैं टैक्सी का काम करना चाहता हूं। मैं टैक्सी का काम करना चाहता हूं तो सबसे पहले क्या होनी चाहिए, क्या स्किल मेरे पास होनी चाहिए? यदि मैंने कार खरीदी है, मुझे टैक्सी में चलानी है, तो सबसे पास मेरे पास कौन सी स्किल होनी चाहिए? ड्राइविंग स्किल, राइट ना। चलो इसी तरीके से मैं आज बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना चालू करना चाहता हूं या कोचिंग देना चालू करना चाहता हूं, तो मेरे पास में कौन सी स्किल होनी चाहिए? बच्चों को पढ़ाने की स्किल, टीचिंग स्किल, राइट। अभी जैसे भावना गुप्ता मैम है, भावना गुप्ता मैम का मैग्नेटिक थेरेपी का कुछ काम है, ये मैग्नेटिक थेरेपी के जरिए से लोगों को ट्रीट करती हैं, सही करती हैं। तो यदि इनके फील्ड में यदि कोई व्यक्ति काम चालू करना चाहे तो उसको कौन सी स्किल सीखनी होगी? मैग्नेटिक थेरेपी से कहां पे कौन से पॉइंट्स होते हैं, कहां दबाया जाता है, कहां पे टेप लगाई जाती है, कहां पे मैग्नेट लगाई जाती है, वगैरह वगैरह। यानी कहने का सिर्फ एक मतलब है कि जिस फील्ड में आप आ गए हो उस फील्ड में क्या-क्या स्किल लगेंगी ये आपको पता होना चाहिए। अब पांचवी चीज, आपके पास में टूल किट होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए क्या-क्या टूल्स लगेंगे और वो टूल आपके पास होने चाहिए।
जैसे कि फॉर एग्जांपल आप देखते हो सेना हमारी लगी हुई है बॉर्डर पर, उधर पाकिस्तान, चाइना, ये बॉर्डर्स है, उधर देश की रक्षा करने के लिए सेना लगी हुई है। आप सोच के देखिए, यदि वो सेना, वो सेना के सिपाही सोल्जर्स यदि विदाउट टूल्स के चले जाए तो क्या लगता है वो देश की रक्षा कर पाएंगे? उनके पास में मशीन गन्स नहीं है, उनके पास में मोटार्स नहीं है, उनके पास में तोपखाना नहीं है, उनके पास में वो रिक्वायर्ड टूल्स नहीं है, एमुनिशन नहीं है, तो आप मुझे बताइए वो कुछ कर पाएंगे उधर? सेम वे हम लोग समझ सकते हैं कि मान लेते हैं हम खाना बना रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल खाना बनाने के लिए हमारे पास में बर्तन ही नहीं है, हमारे पास कढ़ाई नहीं है, हमारे पास में गैस नहीं है, तो ये कढ़ाई हो गया, गैस हो गया, ये सारी चीजें क्या है? ये टूल्स हैं। उसी तरीके से हमारे बिजनेस में भी हमें कामयाब होने के लिए हमारे पास टूल्स होने चाहिए, राइट। इसके बाद पांचवी चीज आ जाती है रिचुअल्स एंड हैबिट्स, हमारी आदतें, हमारी मान्यताएं। हमारे पास में हमारी आदतें, अच्छी आदतें होनी चाहिए। कामयाबी के लिए आदतें लगती हैं। क्या लगती हैं? हैबिट्स लगती हैं। आपको लाइफ में सक्सेस होना है ना, तो आपके पास अच्छी आदतें होनी चाहिए। लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि मुझे क्या क्या आदतें लगेंगी। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं सोचता हूं कि चलो मुझे है ना मेरा 10 केजी बॉडी वेट कम करना है। सुनिएगा ध्यान से, मैंने सोचा मुझे मेरा 10 किलो वेट कम करना है और मैं इसको एक सक्सेस मानता हूं। मेरा 10 किलो वजन कम हो जाएगा तो I will be successful in the field of health. मैं हेल्थ के फील्ड में अपने आप को सक्सेस मानूंगा if I lose my 10 KG of weights, right. तो अब इसके लिए मुझे क्या क्या आदतें लगेंगी? नंबर एक, मुझे क्या क्या खाना है, क्या क्या पीना है, ये पता होना चाहिए। मुझे कार्बोहाइड्रेट्स कम लेने हैं, मुझे है ना फैट कम लेना है, मुझे बाहर का खाने की आदत कम करनी होगी, मुझे घर का खाना है, मुझे शाम को 7 बजे के बाद नहीं खाना है, है ना, मुझे मेरी डाइट को कंट्रोल करना है, 7 बजे के बाद नहीं खाऊंगा, हल्का लूंगा, फाइबर ज्यादा लूंगा, पानी ज्यादा पीऊंगा, डेली एक्सरसाइज करनी होगी। ये क्या है? ये हैबिट्स है। तो मुझे ये आदतें डालनी होंगी मेरे उस फील्ड में सफल होने के लिए। वैसे ही Direct Selling बिजनेस में यदि मुझे सफल होना है तो मुझे कुछ आदतें लगेंगी और वो आदतें मुझे जाननी है और उन आदतों को मुझे अपने अंदर बिल्ड करना है। मुझे मेरे दांतों को साफ करना है तो डेली मैंने एक आदत डाली हुई है, क्या रात को सोने से पहले ब्रश करता हूं और सुबह मॉर्निंग में ब्रश करता हूं। It's my habit. क्यों? क्योंकि मुझे मेरे दांतों को साफ रखना है, मुझे मेरा जो ओरल हाइजीन है उसको सही रखना है, तो उसके लिए मैंने एक आदत डाली हुई है। तो वैसे ही वैसे ही सक्सेस के लिए, अपने फील्ड में सक्सेस के लिए भी कुछ आदतें लगेंगी। क्या है वो आदतें? वो जाननी है और आदतें अपने अंदर इंस्टॉल करनी है। उसके बाद में सातवीं चीज, मॉनिटरिंग सिस्टम। हमारे पास किसी भी काम को करने के लिए सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा है, लेकिन जब तक आप उसकी देखरेख नहीं करोगे, आप उसको डेली ऑब्जर्व नहीं करोगे, आप डेली मॉनिटर नहीं करोगे क्या सही हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, क्या मैं डेली काम कर भी रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, मेरे अंदर आदतें तो हैं, मेरे पास में टूल्स तो हैं, मेरे पास में स्किल्स तो हैं, लेकिन क्या मैं इन स्किल्स का इस्तेमाल कर रहा हूं, क्या मैं इन टूल्स का इस्तेमाल कर रहा हूं, या टूल लेके मैंने सिर्फ लेके बैठा हुआ हूं। मैंने कार तो खरीद ली है, टूल तो है, टैक्सी के लिए कार खरीदी लेकिन चलाता ही नहीं उसको। मेरे पास में खाना बनाने के टूल्स तो हैं लेकिन मैं खाना बनाता ही नहीं हूं। मैं बना रहा हूं या नहीं बना रहा हूं, मैं मेरे टूल्स का इस्तेमाल कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं, ये मुझे मॉनिटर करते रहना है। आपने देखा जब पेशेंट को जब आईसीयू में भर्ती किया जाता है या फिर वेंटिलेटर पे लेके आते हैं तो उधर क्या चलता रहता है, उधर क्या होता है आप लोगों को पता है? Regular monitoring. जितना सीरियस पेशेंट, जितना सीरियस पेशेंट उतनी रेगुलर मॉनिटरिंग। आपने देखा होगा वेंटिलेटर पर बंदा है तो 24 आवर्स मॉनिटरिंग चलती है, वहां पे पूरा स्टाफ होता है। बंदा आईसीयू में होता है तो थोड़ी सी लिटिल बिट मॉनिटरिंग उसकी अपेक्षा कम हो जाती है। अब बंदे को जनरल वार्ड में डाल दिया जाता है तो डॉक्टर एक बार आता है चेक करने के लिए, सुबह एक बार आता है, शाम को। दिन में मॉनिटरिंग कौन करते रहते हैं? वहां का स्टाफ। वो भी कई बार कोई सुट्टा लगाते रहता है इधर उधर, कई बार इधर घूमते रहता है, कई बार उधर जाते रहता है, तो मॉनिटरिंग लूज कर देते हैं। लेकिन हमें क्या करना है, यदि लाइफ में बड़ी सक्सेस चाहिए, हमें लाइफ में बड़ी सक्सेस चाहिए तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें रेगुलर मॉनिटरिंग भी करनी होगी कि मैं ये कामों को रेगुलरली कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं। और आठवीं और इंपॉर्टेंट चीज, इमोशनल थर्मोस्टेट। इमोशनल थर्मोस्टेट मतलब जैसे कि हम लोग घर में टेम्परेचर सेट करते हैं, हमारे एसी का टेम्परेचर सेट करते हैं। अभी जैसे एसी चल रहा था मेरा 24 पे चल रहा था, अभी मुझे ठंड लगने लगा तो मैंने बंद कर दिया। यदि मुझे ठंड नहीं लगता होता तो मैं इसको थोड़ा सा, यदि चाहता तो इसको 30 कर सकता था, 26 कर सकता था, या फिर यदि मुझे गर्मी लग रही होती तो मैं इसको और कम कर सकता था। यानी मेरा इमोशनली मुझे अपने आप को तैयार करना है, मुझे इमोशनली तैयार करना है मेरी स्पीड के लिए, मेरे काम करने के लिए। मैं डेली कितना काम करूंगा, कितने घंटे काम करूंगा। मैं डेली 2 घंटे काम करूंगा, मैं डेली 4 घंटे काम कर सकता हूं, मैं 4 घंटे कंफर्टेबल हूं काम करने के लिए मेरी नौकरी के साथ साथ। हाँ, अभी एक्चुअली मैं जॉब में भी हूं ना, तो सर मैं जॉब के साथ साथ तो 2 ही घंटे कर सकता हूं।
मैं सर दो घंटे तो कंफर्टेबली कर सकता हूँ। सर मैं तो फुल टाइमर हूँ, मैं तो दस घंटे भी कर सकता हूँ। सर मैं दस घंटे करूंगा, पक्का दस घंटे करूंगा। तो प्रिपेयर योरसेल्फ, अपने आप को तैयार कीजिए, इमोशनली तैयार कीजिए। आप कितना समय देने को तैयार हो, कितने घंटे काम करने को तैयार हो, आप किन किन चैलेंजेस को फेस करने के लिए तैयार हो। सर मुझे पता है सक्सेस के लिए निकलूंगा ना तो कुछ प्रॉब्लम्स तो आएंगी, सर मुझे पता है कुछ चैलेंजेस तो आएंगे, और सर वो चैलेंजेस को है ना मैं फेस करने के लिए तैयार हूं। I am ready, मैं तैयार हूं। मुझे मालूम है सर पैसे को लेकर कुछ इश्यूज तो आएंगे, क्योंकि जब मैं काम करूंगा एक्स्ट्रा तो कुछ एक्स्ट्रा खर्चा भी होगा, कुछ सीखने का भी खर्चा होगा, अच्छा आने जाने में भी खर्चा होगा, सब कुछ एक्स्ट्रा पेन भी होगा, इसके लिए मैं तैयार हूं। Emotionally I am ready sir. अभी तक तो सर मैं सिर्फ घर का काम करती थी, मैं हाउसवाइफ हूं, अभी तक तो मैं सिर्फ बच्चों के लिए टिफिन बनाती थी, खाना बनाती थी और बस उतने से काम हो जाता था। लेकिन अब मुझे पता है अब तो मुझे कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, तो सर इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा पेन तो लेना पड़ेगा। I am ready for that, मैं तैयार हूं सर। तो इस तरीके से हमें अपने आप को इमोशनली भी तैयार करना है कि सक्सेस के लिए ये कुछ चीजें लगेंगी। तो दोस्तों ये आठ चीजें हैं जो सक्सेस के लिए लगती हैं, और यदि हम इन आठ चीजों को एक एक करके हम इन आठ चीजों को यदि हम फॉलो कर लें, इनको इंप्लीमेंट कर लें, तो सफलता हंड्रेड परसेंट सक्सेस, आपको सफलता मिलेगी ही मिलेगी। तो मैं तो आप लोगों से सिर्फ इतना ही कहूंगा कि यदि आप लोग लाइफ में सक्सेस होना चाहते हो तो सफलता को एक सब्जेक्ट मान के चलिए, और उस सब्जेक्ट में जैसे हम लोग पढ़ाई करते हैं उसी तरीके से ये सफलता के लिए आठ स्टेप्स हैं जिनको हमें फॉलो करना है, तो सक्सेस आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मुलाकात होगी आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए सभी को नमस्कार।